इन्हें आँखों से भले नहीं दिखता हो लेकिन इस प्रेमी जोडे ने दुनिया को बता दिया कि प्यार एक एहसास है जो दिमाग और आँखों से नहीं दिल से होता है कहते हैं अगर प्यार होता है तो जंदगी कुलजार कर देती है। बिहार के सौरबजीत और महराश्र की करिश्मा दोनों देख नहीं सकते। लेकिन सच्चा प्यार क्या होता है ये दुनिया को जरूर बता रहे हैं। इस प्रेमी जोडे से खास बाचीत की हमारे संबाद दात अनिकेत कुमार ने। मुंबई जाते हैं, एक फैक्टरी में काम करते हैं और इसी फैक्टरी में मुंबई की ही करिश्मा से इनको महबत हो जाती है। लेकिन इस कहानिक में एक रोचक ट्विस्ट ये है कि ये दोनों जो है वो अपने आखों से देख नहीं पाते हैं। बाबजुद इन दोनों को एक दूसरे से बे इंतहा महबत हो जाती है। दोनों एक दूसरे को प्यार का इजहार करते हैं, दोनों को एक दूसरे जो है वो पसंद भी आते हैं। लेकिन करिस्मा के माबाप जो है वो इन दोनों की साधी करने से कतर आते हैं क्योंकि सौरबजी जो है वो बिहारी होते है वो कहते हैं कि आखिरक बिहारी से अपने बेटी की शादी कैसे करेंगे हाला कि प्रेम प्रेम होता है प्रेम के आगे परिवार को जुकना पड़ता है इन दोनों की जो महबत है वो मुकंमल हुई और दोनों ने शादी किया और आप पट्ना में ये दोनों जो है अपना दिन जो है वो गुजारते हैं अब ऐसे में इन दोनों की प्रेम कहानी को हम थोड़ा और भी डीटेल में जानेंगे कैसे इनको महबत हुआ और उस दोरान क्या क्या हुआ वो पूरी बाते जो है वो हम इनसे जानेंगे क्योंकि Valentine's Week चल रहा है और ऐसे में प्रेम कहानी जो है वो जरूरी है दिखाना और ऐसे में Saurabajit और करिश्मा की प्रेम कहानी जो है वो बिहार तक पर हम आपको दिखा रहा है सुरabajit सबसे पहले तो आपका शवागत है Thank you वेलेंटाइन्स वीक चल रहा है और आप दुनों की जो प्रेम कहानी है वो जोरा हमें बताइए कि आप मुंबई कब गए और इनसे कब मुलाकात हुई और कैसे इनसे मोहबत हुई मैं 2009 में मुंबई गया और रियाबिलिटेसन स्कोर्स करने के लिए गया था जिसमें मतलब बहुत सारे ट्रेनिंग दे जा रही थी मेरे मुझे जिश्य अगरबती बनाना कैंडल बनाना चॉकलेट मैकिंग बहुत सारा ऐसा ट्रेनिंग दिया जा रहा था तो उस ट्रेनिंग की दौरान भी हमारी मिसेज करिश्मा जी का बैच आई थी बट इतिफाग देखे कि हम लोग फेश टू फेश हुए मगर एक दूसरे से कोई बात विचार नहीं हुई जब 2010 में हमारा दूसरा बैच गया मैडिकलोमा करने के या फीजो थेरेपी का तो उस टाइम भी इनका बैच आया MSCIT कोर्स करने के लिए तो उस दोरान हमारी मतलब एक ही कमपार्ण में होस्टल था दोनों का और एक ही कमपार्ण में दोनों का कलास था तो मनलब उसी दोरान रोज एक ही शाथ आना जाना भी होती थी वहाँ पर एक हाले टाइम में हम दोनों एक साथ बैठना उटना भी तो मनलब बात विचार बढ़ी फिर मनलब दोस्ती हुई फिर यह अफैर में बदल गई मनलब अभी मुझे लगता है कि 2009 में गया उस टाम भी इनकी बैठ चाही और 2010 में भी गया तो भी इनकी बैठ चाही तो मुझे कहीन कहीन लगता है कि एक दूसरी को भगवान मिलाने की ही कोशिश कर रहे थे क्यूंकि अगर आशन नहीं होता तो बार बार जब भी मैं यह जा चाहर हो गया है इनको आपसे प्यार हो गया तो मुझे की काफी मतलब वह लगता था कि अरे यार वह लड़की नहीं खाती एद चीज उसके लिए दुसरा प्रपोज को किस ने किया प्रपोज इन्हों ने किया क्या बोला था इन्हों लगता था उसे तो आशास मुझे होई गया था कि यह मुझे लाइक करने लगी बट एक दिन मतलब हम श्रमुंदर की बीच पे दोनों बैटे हुए थे हमारे होस्टल के जस्ट सामने ही समुदर था तो उसी बीच पे दोनों बैटे हुए थे तो यह बोली कि मैं बोला कि अब तो कोर्ष खतम होगी फिर हम लोग घर जाएंगे तो बोली क ही घर जाएंगे तो मन लगेगा क्या मैं बोला कि यह कोई बात नहीं है तो यह बोली कि मैं तो आपको बहुत लाइक करने लगी हूँ मुझे तो घर पे रहा नहीं जाएगा तो बोला मैं बोला कि पहले कभी नहीं बताई वर्मले शास तो होता था बड़ं तुम जाहेड करना चाहिए फिर उसी से मैं मतलब यह मुझे परपोज की तो मैं तुरत अक्षेप्ट किया मैं रिप्लाई किया इसको और उसी दिन मैं इसको एक मुबाइल गिप्ट किया मुझे लगा था कि घर पर जाएगी तो बात कैसे करेंगे क्योंकि इनके पास फोन वगेरा था नही मैं मुबाइल गिप्ट किया और फिर उसी से मतलब कंटिन्यू बात होने लगी बात होते होते मतलब इनकी घरवालों को पता चला तो घरवालों अगेंश में आ गये कि मतलब वो बिहारी लड़का है बिहार में ले जाएंगे तुमको कैसे रखेंगे नहीं रखेंगे तो म फोन बगिदा भी सब कुछ स्फिन लिया गया कोई कॉंटक्त नहीं मिरे पास इतना घ़ा ठिमाग के घर की नंबर इनकी और जो अगल बगल की मेरे पास था तो मैं कहीं से कुसी किसी जो मेरी फ्रेंड थी तो उनकी हेल्पarleहन के अपनी मैसेग को पहुंच आता था और इन परिवार वाले तो माने नहीं तो मैं तो मिधर आओगे तो हम उसमें जो फैमली होती है अपने बच्चे के शादी कैसे हुए तो मैं उनको ओपन चैलेंज किया कि आप दस दिन के अंदर अंदर मैं उनको ले कि आऊँगा आपको जहां भी चुपाना आप छुपा सकते हो फि मैं कर दिया हमारी उसे मैं मैं एक क्रिश्चन हमारी टर्च में थी क्रिश्चन मैडम थी वह बोली नहीं बेटा उदर घाटी लोग रहते हैं जाओगे तो तुम्हें बाड़ी भी नहीं आएगी तुम्हारी मैं जो होना होगा हम देख लेंगे हम डर नहीं था कि अगर हमा से बड़ा वो था कि महाराष्टा लड़की थी तो मुझे अगर मैं अपनी लाइप में अगर किसी को इंटरी दीया हूं अगर दोस्ती किया हो अफैर तक हो गई तो मैं बी भी इसे बनाऊंगा तो मेरे सामने उपन चालेंज आ गया तो मैं इनकी मदर मैं 10 दिन को इनको ब हमने भाग कर शादी किया हमने भाग के आया मुझे इतना लगा कि यार एक मा की टेंशन होगी कि मतलब मेरी बच्ची कैसी है कि मैं जैसी वहां से नीकला मुझे लगा कि मैं आप सेफ हूँ तो मैं तुरत कॉल मैं वह वहां कि आप अपकी बेटी मेरे पास है इनसे मैं बात कर वाए है आपको कब लगा आपको कब लगा कि आपको इंसे प्यार हो गया है मुझे तो लगा था कि साथ में क्लास करने के लिए जाना, आना, खाना, सब कुछ साथ ही नहीं होता था, बैठना, उटना, घुमने के लिए जाना, तो उस समय हमको लगा था कैसे इनको परपूज किया आपने? परपूज किया इनको सामने में? अधिये करिस्मा कैसे इनको परपूज कर रही है, तो मतलब कितना मुश्किल था आपके लिए आपके परिवार वाले जो है, वो आपके खिलाप थे, लेकिन फिर भी आपने सौरफजीत से जो है, वो शादी की? कितना मुश्किल था वो वक्त? मैंने सौरफजीत को, मैंने सौरफजीत जो है, वो गाना भी अच्छा गाते हैं, उनको गाना गाकर सुना करते थे आपको समंदर के बीच पे? कौन सा गाना सुनाती थे? साथ समंदर वाला सुनाए तो कौन सा गाना आपको सुनाते थे जो आप इनके लिए गाया करते थे समंदर के बीच पे बैठ करके? प्रेम कहानी जो है, वो कितना पवित्र होता है, आपने देखा सुरफ जीत और करिश्मा की कहानी की कैसे बहार का लड़का और महराश्टर की लड़की जो है, वो एक दूसरे से मिलते हैं, दूसरे को देख नहीं पाते हैं, लेकिन बे इंतहा मोहबत होती हैं दोनों की बीच में और दोनों जो है वो परिवार से बगावत कर एक दूसरे से शादी करते हैं और आज शादी के तक्रीबन आट से दस साल हो गए हैं और देखा आपने के कितना romance है इन दोनों के life में झाल झाल